जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग urja global कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए, मार्केट की गिरावट के बावजूद urja global में एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है। सवाल यह है कि तेजी अस्थायी है, ऐसे ही सिर्फ कुछ दिनों के लिए देखने के लिए मिल रही है। ऐसे में क्या वो लोग जो काफ़ी ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं उन्हें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, अर्थात इस कंपनी को अलविदा कर देना चाहिए, या इसमें समय दिया जा सकता है, इसमें ठहरना चाहिए, ठहरा जा सकता है। इन्हीं सब मुद्दों पर इस वीडियो में आसान भाषा में चर्चा करेंगे। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट आपको बोर्ड पर लेकर चलते हैं, सभी बातें हम लोग वहीं समझेंगे। शुरुआत करते हैं शुरू से। सबसे पहले समझिए कि ये जो कंपनी urja global काम क्या करती है, तो इसका पता है आपको पावर जनरेशन का काम करती है कंपनी। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल के क्षेत्र में भी कंपनी उतरी हुई है। हालांकि इलेक्ट्रिक व्हीकल का निर्माण अभी नहीं कर रही, कोई इलेक्ट्रिक गाड़ी नहीं बना रही है, लेकिन इलेक्ट्रिक व्हीकल से जुड़े हुए प्रोजेक्ट पर कंपनी काम कर रही है। लेकिन इसका जो अभी भी मेन बिजनेस है पावर जनरेशन का है, समझ गए। अब समझिए, मार्केट कैप है आठ सौ तिरासी करोड़ रुपया, यह तो आपको पता है, पिछली वीडियो में मैंने बताया था। शेयर प्राइस देखिए सोलह रुपया पाँच पैसा है। कल के दिन का जब मार्केट खुला था तब का यह शेयर प्राइस है, यहीं पर इस कंपनी का कल क्लोजिंग हुआ था। हाई लगा चुका है चौंतीस रुपये अस्सी पैसा का, इस अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। और यहाँ तक कब आया था? चौदह जनवरी को। इसी साल चौदह जनवरी को इस कंपनी ने अपना हाई बनाया था चौंतीस रुपये अस्सी पैसा का। इसके बाद से शेयर प्राइस में डाउन ट्रेंड शुरू हुआ, लगातार नीचे ही जा रहा था, लेकिन अब पिछले दो तीन दिनों से इसमें एक अच्छी खासी तेजी देखी जा रही है। अब समझेंगे कि इस जो कंपनी का हाई बनाया था चौंतीस रुपये अस्सी पैसा, उठना कहाँ से शुरू हुआ था? देखिए, सात रुपये अस्सी पैसा से इसमें तेजी आना शुरू हुआ था। सात रुपये अस्सी पैसा इसका प्राइस था तीस नवंबर को पिछले साल। कह सकते हैं कि तीस नवंबर से कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ था और तीस नवंबर से चौदह जनवरी तक कंपनी का शेयर प्राइस लगातार अप ट्रेंड ग्राफ में रहा। इस दौरान लगभग आप देखेंगे तो डेढ़ माह में कंपनी ने अपने पैसों को चार गुना किया है, सिर्फ डेढ़ माह में, और तैंतीस रुपये अस्सी पैसा तक पैसों को चार गुना करने के बाद इसमें डाउन ट्रेंड शुरू हुआ। होता है कोई कोई भी कंपनी जब बहुत ज़्यादा इसका शेयर प्राइस बढ़ जाता है तो उसमें डाउन ट्रेंड शुरू होता है, अपने हाई से बीस पच्चीस परसेंट टूटता है। यह भी टूटा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अब फिर से उठ खड़ा हुआ है और शेयर प्राइस में तेजी आना शुरू हो गया है। अभी भी कंपनी का शेयर प्राइस आप देखेंगे तो अपने बुक वैल्यू से काफ़ी ऊपरी लेवल पर ट्रेड कर रहा है। इसका जो बुक वैल्यू है तीन रुपये ग्यारह पैसा है, इससे बहुत ऊपर है कंपनी का शेयर प्राइस, तो घबराने की कोई बात नहीं है। और दूसरी बात, जब इसमें डाउन ट्रेंड शुरू हुआ था तब भी यह जहां से उठना शुरू हुआ था सात रुपये अस्सी पैसा से, उससे भी काफ़ी ऊपर अभी ट्रेड कर रहा है। मतलब जब डाउन ट्रेंड शुरू हुआ था तो यहाँ तक भी नहीं आया था, सात रुपये अस्सी पैसा तक भी टूट कर नहीं आया, इसके काफ़ी ऊपर से ही इसमें अप ट्रेंड शुरू हो गया और शेयर प्राइस ऊपर जाने लगा और अब ऊपर ही जाएगा। इसलिए अभी इस कंपनी का जो आप देखेंगे एक सप्ताह का इसका ग्राफ, तो एक सप्ताह का रिटर्न देखेंगे तो बीस पॉइंट छः आठ प्रतिशत मतलब पॉजिटिव में शो कर रहा है। कुछ दिन पहले तक ही निगेटिव में था और एक माह का रिटर्न अभी भी minus twenty point one five percent negative में शो कर रहा है। हालांकि जब कंपनी का शेयर प्राइस बीस रुपये के आसपास या उसके ऊपर चला जाएगा तो जो एक माह का रिटर्न आप निगेटिव में देख रहे हैं यह भी पॉजिटिव में आ जाएगा, यह कोई ज़्यादा नहीं है। अब समझिए कंपनी का जो कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ रिटर्न है तीन साल का, तीन साल का जो उसका कंपाउंडिंग ग्रोथ रिटर्न है वो देखिए फिफ्टी नाइन परसेंट है, मतलब एक अमेजिंग रिटर्न दिया है कंपनी ने तीन साल में, इसका जो कंपाउंडिंग ग्रोथ है। इसके अलावा देखेंगे तो कंपनी का रेवेन्यू, प्रॉफिट, असेट्स हर एक चीज़ को मतलब समय समय पर बढ़ते जा रहा है। समझेंगे रेवेन्यू क्वार्टर टू में था ग्यारह करोड़ उनतीस लाख, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर हो गया पच्चीस करोड़ बयालीस लाख। कंपनी का प्रॉफिट देखिए क्वार्टर टू में था इक्कीस लाख, क्वार्टर टू में इक्कीस लाख का प्रॉफिट हुआ था कंपनी को, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर हो गया इकतीस लाख, यानी कि तीन माह में कंपनी को दस लाख का शुद्ध प्रॉफिट हुआ है। और ये शुद्ध प्रॉफिट होता है, टैक्स देने के बाद की बात कर रहे हैं, तीन माह में दस लाख का प्रॉफिट कम बात नहीं है। असेट्स देखेंगे कंपनी का चार करोड़ का असेट्स साल भर पहले साल भर बाद बढ़कर 530 करोड़ हो गया। असेट सालाना स्तर पर देखा जाता है तो कंपनी का संपत्ति में भी बढ़ोतरी हुआ है। कर्जा सिर्फ नाम मात्र का है, पाँच करोड़ का कंपनी के ऊपर कर्जा है, कर्जा ज़्यादा नहीं है। और मैं बार बार कहता हूँ कर्जा का होना बुरी बात नहीं है, देखना यह चाहिए कि कंपनी अपने कर्जे को कम कर रही है कि नहीं कर रही है। तो यह जो कंपनी urja global आप देखेंगे अपने कर्जे को कम कर रही है, क्वार्टर टू क्वार्टर इसका कर्जा कम होते जा रहा है। कंपनियां व्यापार करती है तो उनके ऊपर थोड़े बहुत कर्जा होता है, वो टेंशन की बात नहीं है, कर्जा कम होना चाहिए, इसमें हो रहा है। इसके अलावा company A S M G S M list से बाहर है, कोई टेंशन नहीं है, बिंदास आप आ सकते हैं। एनालिस्ट इसको 100% सजेस्ट कर रहे हैं बाई करने के लिए, मतलब अभी आपके लिए एकदम अपॉर्चुनिटी। आर एस आई भी देखेंगे तो अड़तीस आ गया है, अड़तीस हालांकि अप ट्रेंड में ऊपर ही जा रहा है, इसलिए अभी आपके लिए अगर इसमें नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो एकदम बहुत बेहतरीन मौका है, कर सकते हैं। कंपनी भी ठीक है, फ्यूचर ग्रोथ भी ठीक है, फंडामेंटल भी ठीक है। हालांकि अपनी research और एनालिसिस आप जरूर कर लीजिएगा, मेरे कहने पर बाई नहीं कीजिएगा। और समझिए इसमें एक ऐसी कंपनी है जिसमें promoters, F I I, D I I और पब्लिक सबकी हिस्सेदारी थोड़े बहुत है। जिस कंपनी में चारों ये जो लोग देख रहे हैं प्रमोटर्स, पब्लिक, डी आई और पब्लिक, इनका हिस्सेदारी होता है, उससे परफेक्ट माना जाता है। इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी इकतीस पॉइंट नौ सात प्रतिशत है और प्रमोटर्स लगातार दो तीन सालों से अपनी जो इनकी ये होल्डिंग्स है उसको बरकरार रखे हुए हैं, मतलब ना कम हो रहे हैं ना ज़्यादा हो रहे हैं। ज़्यादा होना होते तो अच्छी बात होती है, लेकिन अच्छी बात यह भी है कि प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी घटाए नहीं है, क्योंकि इनको ये लगता है कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ है, कंपनी में पोटेंशियल है, कंपनी आगे ग्रो कर सकती है। एफ आई आई वालों को देखेंगे तो पॉइंट जीरो सेवन प्रतिशत की हिस्सेदारी है और पेनी स्टॉक है तो इसमें भर के एफ आई आई वाले नहीं होंगे, लेकिन है यह भी कोई कम बात नहीं है। डी आई आई वालों के भी पॉइंट जीरो वन प्रतिशत की हिस्सेदारी और पब्लिक के पास मैक्सिमम शेयर्स पड़े हुए sixty seven point nine five प्रतिशत। मतलब होल्डिंग्स के मामला में जिसके पास जितना होना चाहिए लगभग उतना है और वो ठीक है। और समझिए अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो आप बेशक इसमें लॉन्ग तक बने रहिए। आने वाले समय में अभी तो सिर्फ कंपनी पावर जनरेशन के क्षेत्र में काम कर रही है और आपको पता है पावर जनरेशन पावर सेक्टर का भविष्य है भारत में। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल का डिमांड भी बढ़ने वाला है। एक बार कंपनी मजबूती के साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल में उतर गई, उसके बाद कंपनी का शेयर प्राइस रॉकेट की रफ्तार से ऊपर भागेगा। इसलिए अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो बेशक बने रहिए। Share Market में प्राइस ऊपर नीचे होते रहता है, उससे हमें नहीं घबराना चाहिए, लेकिन आपका नजरिया लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। और जो नए लोग हैं बेशक इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले अपनी research और एनालिसिस आप जरूर कीजिएगा। अगर मुझसे पर्सनली जुड़कर कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्यूरी है तो मुझे comment में सवाल पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।